Hello friends, welcome to BPSC Darpan. आज हम लोग यहाँ पर पिछले एक साल के एक सौ one hundred most important current affairs का स्टडी करेंगे, जो फटाफट हंड्रेड के नाम से EDU TERIA CURRENT AFFAIRS में दिया हुआ है। तो चलिए हम यहाँ पर टाइम वेस्ट किए बगैर national, international, science and game से related total hundred one liner current affairs जो मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs का कलेक्शंस है, जिसका हम स्टडी स्टार्ट करते हैं। चलिए हम पहले राष्ट्रीय नेशनल Current Affairs का स्टडी करते हैं। अपनी इंटरनेट सेवा शुरू करने वाला देश का पहला राज्य कौन बना है? तो यह केरल बना है। केरल ऐसा पहला राज्य है भारत में जो अपनी इंटरनेट सेवा शुरू किया है। भारत का पहला ओडीएफ प्लस जिला बना है वायनाड, जो भी केरल से है। सुशासन नियम को मंजूरी देने वाला भारत का पहला राज्य महाराष्ट्र। महाराष्ट्र भारत का पहला राज्य बन गया है जो सुशासन नियम को मंजूरी दिया है। मनरेगा श्रमिकों के लिए कल्याण कोष स्थापित करने वाला भारत का पहला राज्य केरल बना है। केरल ऐसा पहला राज्य है जो किसानों के लिए, जो श्रमिकों के लिए कह सकते हैं, मनरेगा जिसके लिए यूज किया जाता है, मनरेगा के लिए कल्याण कोष की स्थापना किया है। संयुक्त राष्ट्र सतत विकास लक्ष्यों की स्थानीयकरण लोकलाइजेशन अप, को अपनाने वाला भारत का पहला शहर बना है भोपाल, जो एमपी का राजधानी है। भारत का पहला राज्य जिसने अपने सभी पुलिस जिलों में ड्रोन निगरानी प्रणाली स्थापित किया है वह राज्य केरल है। केरल भारत का पहला ऐसा राज्य बन गया है जिसकी सभी पुलिस जिलों में ड्रोन निगरानी प्रणाली स्थापित बनाया गया है। भारत का पहला रीडिंग लाउंज वाला हवाई अड्डा कौन बना है? यह लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा वाराणसी बना है, जहां पर आप लॉज में वेट करने टाइम में आप रीडिंग कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं, वहां पर मैगजीन रखी हुई है। तो ऐसा करने वाला जो पहला अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है वो लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बना है, जो वाराणसी में है। यहाँ से एक क्वेश्चन और आपको याद रखना होगा, आपके एग्जाम में सीधी सी एक क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ पर है? तो याद रखें कि यह वाराणसी में है। भारत का पहला राज्य जिसने राइट टू वॉक लागू किया है वह पंजाब राज्य है। भारत का पहला राज्य जिसने उच्च संस्थानों के लिए संस्थागत रैंकिंग ढांचा की शुरुआत की है वो यह राज्य भी केरल है। जैसे आप जानते होंगे केरल सबसे शिक्षित राज्य है भारत में। तो इसी तरह से हर जितनी भी नए नए चीज़ पहल होती है जनरली केरल सरकार द्वारा किया जाता है।
भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क कहाँ विकसित किया गया है? यह जोगीघोपा असम में किया गया है। असम के जोगीघोपा में पहला अंतर्राष्ट्रीय मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क बनाया गया है। भारत का पहला under water metro trial run किस शहर में शुरू हुआ? वो कलकत्ता में है। जो कोलकाता में, भारत में जो पहला मेट्रो लाइन की शुरुआत हो गई थी, मेट्रो की शुरुआत भी हुई थी कोलकाता में, और यहाँ से इसलिए याद रखेंगे पहला water metro trial, water metro rail की शुरुआत भी कोलकाता से ही हुआ है। भारत की पहली अंडर सी ट्विन टनल का निर्माण किया जा रहा है, यह मुंबई में किया जा रहा है। भारत का जो पहली अंडर सी, सी का अंदर से ट्विन टनल जो बनाया जा रहा है वो मुंबई में बनाया जा रहा है। माउंट अन्नपूर्णा जो नेपाल में हिमालय की एक शिखर है, पर माउंट अन्नपूर्णा पर शिखर पर पहुंचने वाला पहला भारतीय पुरुष कौन बना? यह अर्जुन वाजपेयी बना है। भारत की पहली जल मेट्रो की हरी झंडी किस शहर में दी गई है? कोची में दी गई। देखिए दोनों क्वेश्चन अलग अलग है, जल मेट्रो है या यहाँ पर था अंडर वाटर मेट्रो, देख सकते हैं दोनों अलग अलग क्वेश्चन आपके सामने हैं। पहला अंडर वाटर मेट्रो का जो कहाँ चालू हुआ है, जिसकी trial run, trial dry run कहाँ शुरू हुआ है, कहाँ पर ट्राई हुआ है इसका, तो यह कोलकाता में हुआ है। याद रखिए यह अंडर वाटर मेट्रो टनल है, ठीक है। जबकि यहाँ पर भारत की पहली जल मेट्रो की हरी झंडी किस शहर में मिली है, तो कोची में मिली है, यह जल मेट्रो है। यदि जल मेट्रो की बात किया जाए तो आप कोची आंसर करेंगे जो केरला के अंदर में है, और यदि अंडर वाटर मेट्रो की बात हो तो वह आंसर कोलकाता होगा। भारत का पहला पशु जन्म नियंत्रण प्रशिक्षण केंद्र किस शहर में स्थापित किया गया है? तो वह शहर लखनऊ है, जो यूपी की राजधानी भी है। चुनाव आयोग ने किस राज्य के विधानसभा चुनाव में पहली बार वोट फॉर होम विकल्प पेश किया है? वह कर्नाटक में किया गया है। कर्नाटक में जो इलेक्शन हुआ था वहाँ पर वोट फ्रॉम होम का ऑप्शन भी लोगों को दिया गया था, जो बुजुर्ग लोग थे घर से वोट डाले थे। भारत का पहला राज्य जिसने अज्ञात निकायों का डीएनए डेटाबेस बनाया है तो वह राज्य हिमाचल प्रदेश है। एप्पल कंपनी ने भारत में अपना पहला स्टोर मुंबई में खोला है। भारत का पहला थ्री डी मुद्रित डाकघर कहाँ बनाया गया गया? यह बेंगलुरु में बनाया गया है, जो कर्नाटक का राजधानी बेंगलुरु है, वहीं पर भारत का पहला थ्री डी मुद्रित डाकघर बनाया गया है। विश्व का पहला थ्री डी प्रिंटेड हिंदू मंदिर किस राज्य में बनाया गया? वह तेलंगाना में बनाया गया है। तेलंगाना, तेलंगाना में विश्व का पहला थ्री डी हिंदू मंदिर का उद्घाटन किया गया है, उसे बनाया गया है। भारत की पहली नियो मेट्रो का निर्माण देहरादून में हुआ है। देखिए नियो मेट्रो की बात किया जाए तो पहला नियो मेट्रो देहरादून शहर जो उत्तराखंड की राजधानी है वहाँ पर बनाया गया है।
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया पचहत्तर ऑब्लिक पचहत्तर बटे पच्चीस पहल किस रोग से संबंधित है? यह उच्च रक्तचाप और मधुमेह से संबंधित है। इसमें है पचहत्तर प्रतिशत तक हम उच्च रक्तचाप और मधुमेहों की जो संख्या है लोगों में, जो संख्या है लोगों की, उसको हम 2025 तक घटाएंगे। यही है पचहत्तर बटे पच्चीस। भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग की पहली महिला अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? यह रवनीत कौर को नियुक्त किया गया है। बच्चों के लिए डिजिटल स्वास्थ्य कार्ड प्रदान करने वाला भारत का पहला राज्य उत्तर प्रदेश बना है। देखिए, उत्तर प्रदेश भारत का पहला ऐसा राज्य बना है जो बच्चों के लिए डिजिटल स्वास्थ्य स्वास्थ्य कार्ड प्रदान किया है। कूल रूफ पॉलिसी लॉन्च करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? तो वह तेलंगाना बना है। तेलंगाना भारत का पहला राज्य है जिसने कूल रूफ पॉलिसी लॉन्च किया है। हंड्रेड परसेंट विद्युतीकृत रेलवे नेटवर्क वाला भारत का पहला राज्य बना है हरियाणा। हरियाणा भारत का पहला राज्य बन गया जहां पर जो जितनी रेलवे लाइन है उस उस राज्य से गुजरती है सब के सब विद्युतीकृत है, मतलब पूरी तरह से हंड्रेड परसेंट विद्युतीकृत रेलवे, वहाँ पे कोई भी डीजल इंजन वाली ट्रेन नहीं है। एक अभियुक्त की जमानत याचिका पर निर्णय देने के लिए चैट जीपीटी तकनीक का उपयोग किस हाई कोर्ट ने किया है? यह Punjab and Haryana high court ने किया है। ये चैट जीपीटी का यूज करने वाला, चैट जीपीटी तकनीक का यूज करने वाला पहला हाई कोर्ट कौन बना है? तो वह पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट बना है। गेटवे ऑफ इंडिया से एलिफेंटा गुफाओं तक तैर कर तैरने वाला पहला व्यक्ति कौन बना है? वह कृष्ण प्रकाश बना है। कृष्ण प्रकाश पहला ऐसा व्यक्ति बन गया है जो गेटवे ऑफ इंडिया मुंबई में आ, मुंबई से सटा हुआ अरब सागर के किनारे पर है, वहाँ से एलिफेंटा गुफा जो समुद्र के बीच में है वहाँ तक तैर कर जाने वाला पहला व्यक्ति बन चुका है। सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी का उपयोग करने वाला भारत का पहला नगर निगम कौन बना है? तो पटना नगर निगम बना है। जैसे कि आप जानते हैं कि हमारा आरबीआई के द्वारा सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी के नाम से एक डिजिटल करेंसी लॉन्च किया गया, जिसकी यूज करने वाला, जिसका उपयोग करने वाला जो पहला नगर निगम बना है तो वह पटना नगर निगम बना है। ये BPSC के जो स्टूडेंट्स या बिहार बेस किसी भी एग्जाम का जो भी स्टूडेंट प्रिपरेशन कर रहे हैं उसके लिए वी वी आई क्वेश्चन हैं। वैसे यह सब किसी भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, लेकिन BPSC या बिहार बेस, बिहार SSC या बिहार से रिलेटेड बिहार टीचर किसी भी एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उसे जरूर याद रखें।
सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी को मेट्रो पार्किंग के लिए स्वीकार करने वाला भारत का पहला मेट्रो बना है कोची मेट्रो, जो केरला में है। रेशम कीट बीमा लॉन्च, रेशम कीट बीमा शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य बना है उत्तराखंड। उत्तराखंड भारत में का पहला राज्य बन गया है जो रेशम कीट बीमा शुरू किया है, मतलब रेशम पालन के लिए, रेशम कीट के पालन के लिए बीमा शुरू किया है। भारत की पहली व्यवहार प्रयोगशाला किस शहर में स्थापित किया गया? यह जयपुर में किया गया है। राजस्थान के राजधानी जयपुर में पहला व्यवहार प्रयोगशाला का स्थापना हुआ है। किस शहर में पूर्वी भारत का पहला वर्ल्ड ट्रेड सेंटर बनाया गया है? कोलकाता में। कोलकाता में पूर्वी भारत का पहला वर्ल्ड ट्रेड सेंटर बनाया गया है। एन ए बी एच नभ से मान्यता प्राप्त करने वाला भारत का पहला एम्स कौन बना है? यह अखिल भारतीय आयुर्वेद संस्थान नागपुर बना, मतलब नागपुर एम्स जो है नभ से मान्यता प्राप्त करने वाला भारत का पहला एम्स बन गया है। माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाला तमिलनाडु की प्रथम महिला कौन बनी है? यह बनी है मुथमीज सेल्वी। मुथमीज सेल्वी, आपसे एग्जाम में इस तरह से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। मुथमीज सेल्वी जो माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली महिला है वो भारत के किस राज्य से है? तो याद रखेंगे यह तमिलनाडु से। वो तमिलनाडु की पहली महिला है जिन्होंने माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई की है। भारत का पहला हंड्रेड परसेंट डाईमिथाइल ईथर ईंधन वाला ट्रैक्टर किसने विकसित किया है? तो आईआईटी कानपुर ने विकसित किया है। आईआईटी कानपुर एक ऐसा ट्रैक्टर बनाया है जो पूर्णतः हंड्रेड परसेंट डाईमिथाइल ईथर से संचालित होता है। Global container port performance index 2022 के अनुसार भारत का सबसे कुशल बंदरगाह कौन है? यह पीपा पीपावाव पोर्ट है जो गुजरात का है। एशिया का सबसे बड़ी क्लस्टर विकास योजना कहाँ शुरू किया गया? वो ठाणे महाराष्ट्र में किया गया है। भारत की राष्ट्रपति ने किस राज्य में भारत के सबसे बड़े उच्च न्यायालय परिसर का उद्घाटन किया है? वह झारखंड में किया है। राष्ट्रपति के द्वारा झारखंड में भारत का सबसे बड़ा उच्च न्यायालय परिसर का उद्घाटन किया गया है। मतलब झारखंड में भारत का सबसे बड़ा उच्च न्यायालय हाईकोर्ट का परिसर बनाया गया है, सबसे बड़ा हाईकोर्ट बना है। Internet internet in India report 2022 के अनुसार किस राज्य में इंटरनेट की पहुंच सबसे अधिक है? तो वह राज्य गोवा है। गोवा में इंटरनेट की पहुंच सबसे अधिक है। पूर्वोत्तर का सबसे बड़ा बहुउद्देशीय इंडोर स्टेडियम किस राज्य में है? यह मेघालय में है। मेघालय में पूर्वोत्तर का सबसे बड़ी बहुउद्देशीय इंडोर स्टेडियम बना है। इसे याद करने के लिए ऐसे कर सकते हैं कि मेघालय के जो माउसिन राम है, माउसिन राम जगह है, वहाँ सबसे ज़्यादा बारिश होता है, मतलब मेघालय में सबसे ज़्यादा बारिश होता है, जिसकी वजह से वहाँ पर इंडोर स्टेडियम बनाना था। तो पूर्वोत्तर का सबसे बड़ा इंडोर स्टेडियम कहाँ बनाया गया है? मेघालय में, क्योंकि वहाँ बारिश की वजह से इंडोर स्टेडियम ही बनाया जा सकता था।
शिक्षा मंत्रालय के अनुसार भारत के किस राज्य की साक्षरता दर सबसे कम है? तो बिहार है। वो आप पहले से भी जानते होंगे, बिहार की शिक्षा साक्षरता दर सबसे कम है, जबकि केरला की साक्षरता दर भारत में सबसे अधिक है। सिपरी की रिपोर्ट के अनुसार कौन सा देश 2018 से 22 तक विश्व का सबसे बड़ा हथियार आयातक देश रहा है? तो वह भारत है। और यहाँ पर 2018 से 2022 ही नहीं 2023 तक भी आ जाए तो इसमें भी भारत ही होगा। भारत का सबसे बड़ा बैठने वाला हॉकी स्टेडियम कहाँ बना है? यह यह बना है राउरकेला में, जिसका नाम है बिरसा मुंडा अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम। यहाँ से एक क्वेश्चन और कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि बिरसा मुंडा अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम कहाँ पर है? तो यह राउरकेला में है, झारखंड में। भारत का पहला विद्युत तीर्थ गलियारा किस राज्य में विकसित किया गया है? तो यह उत्तराखंड में विकसित किया गया है। उत्तराखंड में भारत का पहला विद्युत तीर्थ गलियारा का विकास किया गया है। ए आई एयर द्वारा जारी आंकड़े के अनुसार विश्व का सबसे प्रदूषित शहर कौन है? तो यह लाहौर है। पाकिस्तान का शहर लाहौर विश्व का सबसे प्रदूषित शहर है। अंतरिक्ष में यात्रा करने वाली सऊदी अरब की पहली महिला कौन बनी है? यह बनी है रियाना बर, बरनावी। रियाना बरनावी सऊदी अरब की पहली महिला बनी है जो अंतरिक्ष यात्रा की है। अंतरिक्ष में यात्रा करने वाला संयुक्त अरब अमीरात की सबसे संयुक्त अमीरात की पहली अंतरिक्ष यात्री कौन बनी है? तो यह बनी है सुल्तान अल नियादी। देखिए यहाँ से जब भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछेंगे, ऑप्शन दोनों ही हो, क्वेश्चन ए हो चाहे ऑप्शन ए, दोनों तो जरूर होगा, और दोनों में ही आपको कन्फ्यूजन तय है, क्योंकि दोनों ही नाम थोड़ा अटपटा सा है, दोनों ही अरबियन कंट्री की तरह नाम लिखा हुआ है और है भी ये लोग अरबियन कंट्री से, अरब से ही बिलोंग्स करते हैं। तो इसको याद रखने की एक ट्रिक मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि अंतरिक्ष में यात्रा करने वाली सऊदी अरब की पहली महिला, तो यह बनी है रियाना बरनावी। जबकि अंतरिक्ष में यात्रा करने वाले संयुक्त अरब अमीरात के यूएई के पहले अंतरिक्ष यात्री बने हैं सुल्तान अल नियादी। देखिए यहाँ से दो तरह से ये डिसाइड कर सकते हैं। यदि यूएई से जो पहले अंतरिक्ष यात्री बने हैं वो एक जेंट्स है जो पहला ही यात्री है, तो वह नाम में सुल्तान आपको मिलेगा। जबकि सऊदी अरब की वो महिला यात्री है जिसमें रियाना नाम से लगता है रियाना है। आप कुछ दिन पहले रियाना का डांस बड़ा ही वर्ल्ड फेमस हुआ था मुकेश अंबानी के शादी में। तो इस तरह से रियाना नाम से आपके महिला लगेगा, तो वो सऊदी अरब की पहली महिला बनी है रियाना बरनावी, जबकि सो यूएई की पहले अंतरिक्ष यात्री बने सुल्तान अल नियादी।
यदि ना क्वेश्चन इस टाइप से पूछे कि आपको मेल या फीमेल करना डिफरेंट हो जाए और दिक्कत होने लगे, तो ऐसे याद रखिए सऊदी अरब से जो अंतरिक्ष यात्रा किया है वो दो, दो नाम से सऊदी अरब है, सऊदी और अरब, वहाँ पर रियाना बर्नाबी, जबकि यूएई यूएई संयुक्त अरब अमीरात तीन वर्ड है, तो वहाँ पर तीन वर्ड वाले सुल्तान अल नियादी। इस तरह से आप लिंक करके दो में से एक फिल्टर, चार ऑप्शन होगा, चार में से आपको दो ऑप्शन तो आप खुद ही फिल्टर कर लेंगे, क्योंकि अरब कंट्री की अरब मुल्क की नाम नहीं होगा। दो में डिफिकल्ट होगा, दोनों के मैं आपको बता दिया हूँ। अपने कई अपने नई बनने वाले इमारतों में जीवाश्म ईंधन और प्राकृतिक गैस पर प्रतिबंध लगाने वाला पहला अमेरिकी राज्य बना है न्यूयॉर्क। हाल ही में किस देश में गर्भपात की गोलियों को मंजूरी दी गई है? तो वह जापान है। जापान में हाल ही में गर्भपात की गोलियों की मंजूरी दे दिया गया है, उसे लोग आसानी से ले सकते हैं। और हाल ही में कौन सा देश है जो गर्भपात को अधिकार प्रदान किया, गर्भपात का अधिकार जनता को दिया है? तो वह देश है फ्रांस। आईआईटी मद्रास ने देश में अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय परिसर स्थापित किया है, तो वह है तंजानिया। तंजानिया आईआईटी मद्रास ने तंजानिया में अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय परिसर, अंतर्राष्ट्रीय कॉलेज यूनिवर्सिटी का अपना ब्रांच, अंतर्राष्ट्रीय ब्रांच स्थापित किया है। यहाँ से दो तीन टाइप के क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं और इस बार पूछे जाने की संभावना है, तो याद रखेंगे। क्वेश्चन आपसे ये पूछ सकते हैं, विदेशों में अपनी पहली परिसर बनाने वाली, पहली ब्रांच बनाने वाली कौन सी यूनिवर्सिटी है, कौन सी आईआईटी है? तो ये आईआईटी मद्रास है। आईआईटी मद्रास अपना पहला ब्रांच तंजानिया में स्थापित किया है। या आईआईटी मद्रास इनमें से किस देश में अपनी पहली ब्रांच स्थापित किया, पहला परिसर बनाया है? तो याद रखेंगे तंजानिया में। दूसरा हो जाएगा, और दूसरा यूनिवर्सिटी कौन सा है जो विदेशों में अपनी ब्रांच बना स्थापित किया है, अपना परिसर स्थापित किया है? तो आईआईटी दिल्ली है। किस देश ने निवेश और रोजगार सृजन को प्रोत्साहित करने के लिए गोल्डन लाइसेंस पहल की शुरुआत की है? तो वह देश है बहरीन। विश्व का पहला तरल हाइड्रोजन संचालित संचालित फेरी एम एफ हाइड्रा किस देश में चलाया गया है? तो वह नॉर्वे में चलाया गया है। Oxford malaria vaccine R twenty के उपयोग को स्वीकृति देने वाला पहला देश बना है, तो वह देश बना है घाना, जो अफ्रीकन कंट्री है। दुबई एयरपोर्ट पर दुनिया के पहले रोबोटिक चेक इन सहायता को लॉन्च किया गया, जिसका नाम क्या रखा गया? जिसका नाम रखा गया सारा। सारा एक रोबोट है जो दुबई एयरपोर्ट पर एक सहायक की भूमिका निभा रहा है।
माउंट एवरेस्ट पर सबसे अधिक बार चढ़ाई करने का रिकॉर्ड किसने बनाया है? तो यह कामी रेता शेरपा ने बनाया, सत्ताईस नहीं, वह तीस बार बनाया है। वो अब तक तीस बार माउंट एवरेस्ट पर चढ़ चुके हैं। वो नेपाल से हैं। अल्कोहल उत्पादों पर स्वास्थ्य चेतावनी को अनिवार्य रूप से लागू करने वाला विश्व का पहला देश बना है आयरलैंड। किस देश की सरकार ने वर्ष 2025 को अंतर पर्यटन के लिए विशेष वर्ष के रूप में घोषित किया है? तो वह देश नेपाल है। नेपाल 2025 को पर्यटन के लिए विशेष वर्ष घोषित किया है। फिनलैंड नाटो सैन्य संगठन में शामिल हो गया है। उसके साथ नाटो में के सदस्य की संख्या कुल कितनी हो गई है? तो इकतीस हो। कहने का मतलब फिनलैंड नाटो का इकतीसवां सदस्य है, जबकि अब तक नाटो में मार्च में भी एक मेंबर नाटो का बना है। नाटो में अब टोटल बत्तीस मेंबर हैं। तो आपको याद रखना होगा कि नाटो का बत्तीसवां मेंबर कौन है? तो नाटो का बत्तीसवां मेंबर स्वीडन है। याद रखेंगे, दोनों ही क्वेश्चन रिसेंटली ही बना है, दोनों नाटो का सदस्य बना है। नाटो उन्नीस सौ उनचास में संगठन बना था। आप कमेंट्स करके बताएंगे कि नाटो का फुल फॉर्म क्या है। नाटो का इकतीसवां संगठन, इकतीसवां मेंबर जो है फिनलैंड है और बत्तीसवां मेंबर स्वीडन है। टोटल अभी तक में बत्तीस मेंबर है नाटो के। दुनिया का सबसे कम स्वतंत्र देश हाल ही में किसे घोषित किया गया है? तो वो तिब्बत को घोषित किया गया है। अब जैसे कि आप जानते होंगे तिब्बत पर चाइना का कब्जा है, वो सबसे कम स्वतंत्र का स्वतंत्र ही नहीं है, वो गुलाम देश कहा जाए तो सही है। दुनिया का सबसे अमीर शहर हाल ही में किसे घोषित किया गया है? न्यूयॉर्क सिटी को घोषित किया गया है। भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय क्रूज जहाज एम वी इम्प्रेस चेन्नई से किस देश के लिए रवाना किया गया है? वो श्रीलंका के लिए रवाना किया गया है। किस देश ने पिछले सात वर्षों में पहली बार सऊदी अरब में अपना दूतावास खोला है? तो वह देश है ईरान। भारत, फ्रांस और यूएई के बीच त्रिपक्षीय समुद्री अभ्यास 2023 का पहला संस्करण कहाँ आयोजित किया गया? तो ओमान की खाड़ी में आयोजित किया गया। किस देश ने विश्व के सबसे शक्तिशाली हाइपरसोनिक पवन सुरंग जे एफ ट्वेंटी टू का उद्घाटन किया है? वह देश चीन है। ग्लोबल यूनि-, यूनिकॉर्न इंडेक्स 2023 के अनुसार किस देश में विश्व के सबसे अधिक यूनिकॉर्न है? अमेरिका में। और 2024 वाले डेटा भी आ चुका है। 2024 में ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स 2024 के अनुसार भी विश्व में सबसे अधिक यूनिकॉर्न अमेरिका में ही है।
संयुक्त राष्ट्र के आंकड़ों के अनुसार दुनिया का सबसे अधिक आबादी वाला देश भारत बन चुका है, जो आप जानते होंगे। वित्त वर्ष 2022-23 में भारत सबसे बड़ा, भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार कौन बना है? तो अमेरिका। देखिए, यहाँ से दो क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे और दोनों ही कंफ्यूजिंग हैं, आपको उसे याद रखना है और याद ही नहीं, आपको भी वी आई करके याद रखना है। पहला क्वेश्चन यही जो आपके स्क्रीन पर है, वित्त वर्ष 2022-23 में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक साझेदार कौन बना है, कौन है? तो वो अमेरिका है। यदि यहाँ पर 22-23 की जगह 23-24 कर दिया जाए तो 2022-23 के जगह पर 2023-24 कर दिया जाए तो भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार चीन है। इस क्वेश्चन को आपको रट करके रखना है, यह कई बार एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है, उसे रट जाइए। 2022-23 में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार अमेरिका था और 2023-24 में सबसे बड़ा भागीदार चीन बन चुका है। एक एक क्वेश्चन। दूसरी क्वेश्चन से, भारत अपना सबसे ज़्यादा निर्यात किस देश को करता है जिससे भारत को लाभ मिलता है? मतलब आयात या निर्यात, मतलब निर्यात हम कोई सामान भेजते हैं, बेचते हैं तो उससे मुझे धन मिलता है, आयात करते हैं तो हम धन किसी को देते हैं। तो यदि आयात निर्यात की बात किया जाए, सबसे ज़्यादा जो हम निर्यात करते हैं, सबसे ज़्यादा जो धन कमाते हैं, तो वह देश अमेरिका है। यदि क्वेश्चंस में पूछा जाए, 2022-23 में भी था और 23-24 में भी क्वेश्चन पूछा है, तो दोनों में भारत जो सबसे ज़्यादा निर्यात करता है, जहाँ पर भारत प्रॉफिट में होता है, वह देश अमेरिका है। जबकि सबसे ज़्यादा आयात हम जिस देश से करते हैं वह देश चीन 22-23 में भी था और 23-24 में भी है। देखिए क्वेश्चन, यहाँ पर आपको कन्फ्यूजन दूर करना है पूरी तरह से कन्फ्यूजन, क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है। फिर से एक बार मैं रिवाइज करवा देता हूँ इस क्वेश्चन को। क्वेश्चन है, वित्त वर्ष 2022-23 में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार अमेरिका, 2023-24 में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार तो चीन, 2022-23 में भारत जो सबसे ज़्यादा निर्यात जिसे किया है अमेरिका को, 23-24 में भारत सबसे ज़्यादा निर्यात अमेरिका को किया है। फिर याद रखें 2022-23 में जो भारत सबसे ज़्यादा आयात किया है वह चीन से किया है, और 2023-24 में भी भारत जिस देश ने सबसे ज़्यादा आयात किया है तो वह देश चीन ही है। ठीक है, विश्व के किस देश में महिला पायलटों का प्रशिक्षण प्रतिशत सबसे अधिक है? तो वह भारत। भारत में जो प्लेन चलाने वाले महिला पायलट की संख्या दुनिया में सबसे अधिक है। एशिया का सबसे बड़े जो 4 मीटर का है, सबसे बड़ा इंटरनेशनल लिक्विड टेलीस्कोप का उद्घाटन कहाँ किया गया? उत्तराखंड में किया।
नेक्स्ट पॉइंट है हमारा टॉपिक है विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, वहाँ से रिलेटेड हमें वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कुछ कलेक्शंस हैं, देखते हैं। भारत की पहली मोबाइल बी एस एल थ्री प्रयोगशाला का क्या नाम है? उसका नाम है रामबान। भारत का पहला क्वांटम कंप्यूटिंग आधारित दूरसंचार नेटवर्क लिंक किस शहर में शुरू किया गया? यह नई दिल्ली में शुरू किया गया है। किस शहर में भारत का सबसे बड़ा स्टेम सेल निर्माण संयंत्र स्थापित किया जा रहा है? तो हैदराबाद में। किस देश ने विश्व की पहली सैंड बैटरी स्थापित की है? यह देश है फिनलैंड। इसरो ने स्नातक तथा स्नातकोत्तर छात्रों को अंतरिक्ष विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी संबंधी प्रारंभिक प्रशिक्षण देने के लिए किस कार्यक्रम की शुरुआत की है? यह स्टार्ट कार्यक्रम की शुरुआत की है। भारतीय नौसेना ने कलवरी श्रेणी की किस छठी एवं अंतिम पनडुब्बी को समुद्री प्रशिक्षण समुद्री प्रशिक्षण किया है? तो है बागसीर। केनिया अपना पहला पृथ्वी अवलोकन उपग्रह का क्या नाम है? मतलब केनिया का जो अपना पहला पृथ्वी अवलोकन उपग्रह उन्होंने लॉन्च किया है, उसका क्या नाम है? उसका नाम है ताइफा वन। दुनिया के सबसे बड़े और शक्तिशाली रॉकेट स्टारशिप को किसने लॉन्च किया है? यह स्पेस एक्स कंपनी ने लॉन्च किया है। और स्पेस एक्स कंपनी का मालिक है एलन मस्क, जो आप जानते भी होंगे। किस अंतरिक्ष एजेंसी के यात्रियों ने अंतरिक्ष उद्यान का निर्माण किया जिसे जीनिया फूल के पौधे की खेती की, जिसमें उन्होंने जेनिया फूल, जीनिया फूल की पौधे की खेती की, तो वह देश है नासा। वो अंतरिक्ष एजेंसी है नासा। अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने अंतरिक्ष में एक उद्यान लगाया है जिसमें उन्होंने जीनिया फूल की खेती की है। बिपरजॉय तूफान ने भारत के किस राज्य के तट से सबसे पहले टकराया? तो वह गुजरात के तट से टकराया था। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है यहाँ पर टॉपिक है, वह है खेलकूद। विश्व की पहली फ्रेंचाइजी आधारित शतरंज लीग ग्लोबल चेस लीग 2023 किस देश में आयोजित हुई है? वह दुबई में आयोजित है, जो यूएई का एक शहर है। गोल्डन ग्लोब रेस को पूरा करने वाला पहला एशियाई कौन बना है? तो वह है अभिलाष टॉमी। पुरुषों के पूर्ण सदस्य टी ट्वेंटी मैच की अंपायरिंग करने वाली पहली महिला कौन बनी है? यह है किम कॉटन। आईपीएल के इतिहास में सात हज़ार रन बनाने वाला बल्लेबाज कौन बना है? तो वह विराट कोहली है। आईपीएल के इतिहास में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बने? यह है युजवेंद्र चहल।
आईपीएल के इतिहास में सबसे कम गेंद तेरह गेंद में अर्धशतक लगाने का रिकॉर्ड किसके पास है? या यशस्वी जय जायसवाल के पास में है। एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय प्रारूप में सबसे तेज 5000 रन बनाने वाले खिलाड़ी कौन बने हैं? यह बाबर आजम बने हैं, जो पाकिस्तान के खिलाड़ी हैं। सभी आईसीसी खिताब जीतने वाली विश्व की पहली टीम कौन बनी है? यह टीम ऑस्ट्रेलिया बनी है, जिन्होंने वनडे, टेस्ट, वनडे महिला की, टी ट्वेंटी पुरुष, टी ट्वेंटी महिला, इन सभी अंडर ट्वेंटी, अंडर नाइनटीन जितनी भी टाइप की आईसीसी के द्वारा टूर्नामेंट कराए जाते हैं, उन सभी का खिताब ऑस्ट्रेलिया द्वारा जीत लिया गया है, जिसमें उन्होंने वनडे का जो वर्ल्ड कप छठी बार जीता है। वो भारत में वनडे का वर्ल्ड कप हुआ था, भारत को ही हरा के उन्होंने छठी बार ये वर्ल्ड कप जीता है। जेवलिन थ्रो रैंकिंग में विश्व के नंबर वन खिलाड़ी कौन बने हैं? यह नीरज चोपड़ा है। बीसीसीआई के भारतीय क्रिकेट टीम का नया किट स्पॉन्सर किसे चुना गया है? एडिडास को चुना गया है। यह क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है। बीसीसीआई ने भारतीय क्रिकेट टीम का नया किट स्पॉन्सर किसे चुना है? तो वह एडिडास को चुना है। नेक्स्ट टॉपिक हमारा है पर्यावरण पारिस्थितिकी। भारत का पहला सौर शहर कौन बना है? तो यह सांची बना है, जो एमपी में है। किस राज्य में पहली मैग्रो मैग्रोपिट्टा पक्षी जनगणना की गई है? तो वह उड़ीसा में की गई है। जल बजट तैयार करने वाला भारत का पहला राज्य केरल बना है। भारत का पहला सौर ऊर्जा संचालित पर्यटन नाव पर्यटक नाव किस राज्य में शुरू हुआ है? तो वह केरल में शुरू हुआ है। केरल में भारत का पहला सौर ऊर्जा से चलने वाला पर्यटक नाव चालू हुआ है। विश्व का पहला जटायु संरक्षण और प्रजनन केंद्र किस राज्य में विकसित किया गया है? तो उत्तर प्रदेश में विकसित किया गया है। भारत का पहला कार्बन न्यूट्रल गांव कहाँ विकसित हो रहा है? तो वह भिवंडी महाराष्ट्र में विकसित हो रहा है। एशिया की सबसे बड़ी अंडर वाटर हाइड्रो कार्बन पाइपलाइन किस नदी के नीचे बनाया जा रहा है? वह ब्रह्मपुत्र नदी के नीचे बनाया जा रहा है। भारत में सबसे ज़्यादा जैव विविधता विरासत पार्क किस राज्य में है? तो यह पश्चिम बंगाल में है। पश्चिम बंगाल में सबसे ज़्यादा जैव विविधता विरासत पार्क है। जल शक्ति मंत्रालय के अनुसार किस राज्य में तालाबों और जलाशयों की संख्या सबसे अधिक है? तो पश्चिम बंगाल ही उनका भी आंसर है। पश्चिम बंगाल में ही सबसे ज़्यादा तालाब और जलाशय की संख्या है और यह एग्जाम SSC द्वारा पूछा जा चुका है।
जल शक्ति मंत्रालय के अनुसार किस राज्य में झीलों की संख्या सबसे अधिक है? तो यह राज्य तमिलनाडु। तमिलनाडु में झीलों की संख्या सबसे अधिक है, जबकि तालाब और जलाशयों की संख्या सबसे अधिक पश्चिम बंगाल में है। और भारत में सबसे ज़्यादा रामसर साइट की बात किया जाए तो यह भी तमिलनाडु में ही सबसे ज़्यादा रामसर साइट है।
यदि यह वीडियो आपको यूजफुल लगा हो तो उसे लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स को शेयर कर दीजिए। और आप इस चैनल पर नए हैं और इसी तरह के वीडियो देखना चाहते हैं तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जय हिंद।